गुड मॉर्निंग एवरीवन। EVS में हम पाठ चौदह रहे साथ साथ में पेज नंबर 112 पर आए थे। यह ये वाला क्वेश्चन हम कर चुके थे, चींटियों को रास्ता दिखाकर भोजन तक पहुंचाओ। और फिर उसके बाद है हाथियों का झुंड। हाथियों के बारे में पढ़ते हैं। हमारे झुंड में कुछ हथिनियाँ और बच्चे होते हैं। हमें तालाब में नहाना और मिट्टी में लौटना बहुत अच्छा लगता है। इससे हमारी त्वचा साफ रहती है। हमारी सूंड इतनी मजबूत होती है कि हम इससे घास का तिनका भी उठा सकते हैं और पेड़ों को भी उखाड़ सकते हैं। हथेनियाँ हमें पानी में धकेल कर तैरना सिखाती हैं। सबसे अधिक उम्र की हथेनी हमारे आगे चलती है और हम सब का हम सब उसका कहना मानते हैं। सोचो और लिखो। पहला प्रश्न है, हाथियों के झुंड का मुखिया कौन होता है? तो जैसा कि हमने पढ़ा कि सबसे अधिक उम्र की हथीनी झुंड की मुखिया होती है। हमने पढ़ा था कि सबसे अधिक उम्र की हथीनी हमारे आगे चलती है और हम सब उसका कहना मानते हैं। इसका मतलब वो उनका नेतृत्व करती है, वो झुंड की मुखिया होती है। तो क्या लिखेंगे? सबसे अधिक उम्र की हथीनी झुंड की मुखिया होती है। फिर है अगला क्वेश्चन है, झुंड में रहकर हाथी के बच्चे क्या-क्या सीखते हैं? वे तैरना, भार उठाना, नहाना, मिट्टी में लेटना आदि काम सीखते हैं। क्या-क्या सीखते हैं? तैरना, भार उठाना, नहाना, मिट्टी में लेटना। समूह में नीलगाय। चलिए नीलगाय के बारे में पढ़ते हैं। मुझे गाय की बहन कहा जाता है। गाय की बहन कौन है? नीलगाय। किसानों की तो मैं दुश्मन हूँ क्योंकि उनकी फसलों को चट कर जाती हूँ। किसानों की दुश्मन क्यों है? क्योंकि ये सारी फसल को चट कर जाती हैं, खा जाती हैं। हमारे झुंड में लगभग 10 से 12 मादाएं मादा नीलगायें और बच्चे रहते हैं। एक झुंड में 10 या 10 से 12 मादा नीलगायें और बच्चे रहते हैं। मादाएं मिलकर हमें पालती हैं। हमारे बच्चे झुंड की किसी भी नीलगाय का दूध पी लेते हैं। आराम करते समय हम एक दूसरे से पीठ सटाकर लेट जाती हैं। झुंड का एक सदस्य खड़ा रहकर निगरानी करता है और खतरा महसूस होने पर वह दबी आवाज़ में पुकारता है और हम अपने बच्चों को झाड़ियों में छिपा लेती हैं। खतरा होने पर क्या करते हैं? दबी आवाज़ में जो निगरानी कर रही है वो दबी आवाज़ में पुकारती है और बच्चों को झाड़ियों के पीछे छिपा दिया जाता है। तो अब इनसे संबंधित प्रश्नोत्तर देखते हैं। नील गायों के झुंड में बच्चे किन के साथ रहते हैं? बच्चे नील गायों के झुंड में बच, मादा नील गाय के साथ रहते हैं। किसके साथ रहते हैं? मादा नील गाय के साथ रहते हैं। कैसे लिखेंगे इसका उत्तर? नील गायों के झुंड में बच्चे मादा नील गाय के साथ रहते हैं। अगला प्रश्न है, खतरे का आभास होने पर नील गायें एक दूसरे को कैसे बताती हैं? तो इसका उत्तर लिखेंगे, खतरे का आभास होने पर निगरानी कर रही मादा नील गाय दबी आवाज़ में पुकारती है और बच्चों को झाड़ियों में छिपा दिया जाता है। तो प्यारे बच्चों, आज के लिए इतना ही।